पूरी हमले के बाद पहली बार भारतिय सेना ने बड़ी कार्यवाही करते हुए LOC के पास के इलाके में सर्जिकल स्ट्राइक की है भारतिय सेना के कमांडोस ने आतंगवादियों के साथ लॉंच पैड को अपना निशाना बनाया और 38 आतंगवादियों को मार गिराया पूरी हमले के बाद से भारत पर लगातार पाकिस्तान की इकलाब कार्यवाही का दबाव बढ़ता जा रहा था पूरी में सेना के ब्रिगेड मुख्याले पर हमले में 18 जवान शहीद हो गए थे सेना की तरब से बदाया गया कि बुदबार रात को नियंतरन रेका के पास हुई इस सर्जिकल स्ट्राइक के दौरां भारतिय सेना को कोई नुकसान नहीं पहुंचा है कुछ आतंकवादी लाइन अफ कंट्रोल के साथ लाउंच पैड्स के अंदर एकत्रित हुए हैं इस इरादे के साथ कि वो घुस्पेट करके सीमा के इस पार जमू एंड कश्मीर के अंदर या भारत के महत्पूर्ण शेहरों के अंदर आतंकवादी हमले कर सकें इस खबर को मिलने के बाद भारतिय सेना ने सर्जिकल स्ट्राइक्स कल उन लाउंच पैड्स के उपर किये हैं इस उपरेशन का लक्षया आतंकवादीयों के नपाक मनसूबों को विफल करना था जो कि हमारे देश के नागरिकों के जान माल को नुकसान पहुचाना चाहते थे इन काउंटर टेर्रिस्ट उपरेशन के दुरान आतंकवादी और उनके समर्थकों को भारी नुकसान पहुचाया गया है और कईयों को अधर मार गिराया गया है इन operations को अब समाप्त कर दिया गया है मैं ये यकीन दिलाना चाहता हूँ कि भारतिया, armed forces, सशस्त्र दल किसी भी contingency के लिए हर समय तयार है मैंने अभी पाकिस्तान Director General of Military Operations के साथ संपर्ख किया और उनको अपने concerns बताए और उनको कल रात के operations के बारे में भी जानकारी दी वहीं सूत्रों के अनुसार जम्बू कश्मीर, पंजाब, राजस्तान में बॉर्डर से सटे गाउं को खाली करा दिया गया है Bureau Report, देवुमी News